गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम वेदांगों के बारे में पढ़ेंगे। तो वेद क्या हैं, वेदों के प्रकार और इतिहास के बारे में और प्राचीन काल, मध्यकाल और आधुनिक भारत आधुनिक भारत का इतिहास, इन सब के बारे में हमने डिटेल से पहले वाले वीडियोज़ में पढ़ा है। तो आप इतिहास से संबंधित और भी आपको नई नई जानकारी प्राप्त करनी हो तो हमारे YouTube channel India old age को आप सब्सक्राइब करें और नई नई जानकारी प्राप्त करें। तो देखिएगा, इस वीडियो में हम पढ़ते हैं वेदांगों के बारे में। वेदांग किसे कहते हैं? तो वेदांग छः हैं और वेदांग कहते किसे हैं? वेदांग हिंदू धर्म ग्रंथ है। वेदार्थ ज्ञान में सहायक शास्त्र को ही वेदांग कहा जाता है। तो वेदांग, जो वेदार्थ ज्ञान है उसमें जो सहायक शास्त्र हैं उसको ही वेदांग कहा जाता है। वेदांग छह हैं। छह कौन कौन से वेदांग हैं? शिक्षा, कल्प, व्याकरण, ज्योतिष, छंद और निरुक्त। ये छह क्या हैं? वेदांग है। इन छह वेदांगों के बारे में ही हम अच्छे से डिटेल से इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो चलिएगा। वैदिक साहित्य अत्यंत विशाल तथा कठिन था और इसे समझ सकना सामान्य बुद्धि के परे था। अतः आगे चलकर वेद के अर्थ को सरलता से समझने तथा वैदिक कर्मकांडों के प्रतिपादन में सहायता देने के निमित्त एक नवीन साहित्य की रचना हुई, जिसे क्या कहा गया? वेदांग। ठीक है, तो वेदों को अच्छे से सरलता से समझने के लिए ही वेदांगों की रचना हुई। इनकी संख्या छह है, जिनका ज्ञान वेद के यथार्थ ज्ञान के लिए अति आवश्यक है। वेदांग का शाब्दिक अर्थ है वेदों के अंग। ठीक है ना। वेदांग हिंदू धर्म ग्रंथ भी हैं। ओके, देखिएगा, शिक्षा, व्याकरण, ज्योतिष, निरुक्त, छंद और कल्प, इन छह वेदांगों के बारे में हम यहाँ पे डिटेल से पढ़ेंगे। सबसे पहले पढ़ते हैं शिक्षा। सायण के अनुसार जो स्वर, वर्ण आदि के उच्चारण के प्रकार का उपदेश देती है वह विद्या क्या है? शिक्षा। इस प्रकार स्पष्ट है कि वैदिक मंत्रों के शुद्ध शुद्ध उच्चारण तथा शुद्ध स्वर क्रिया की विधियों के ज्ञान के निमित्त जो साहित्य लिखा गया उसे शिक्षा कहा जाता है। इसे वेद रूपी पुरुष की नाक भी कहा गया है। तो शिक्षा है, इसको वेद रूपी पुरुष की नाक कहा गया है। प्राचीन युग में वेद मंत्रों के शुद्ध उच्चारण तथा स्वरों के ज्ञान का बड़ा महत्व था। पाणिनीय शिक्षा में वर्णित है कि स्वर तथा वर्ण से हीन मंत्र मिथ्या प्रयुक्त होने के कारण सही अर्थ का प्रतिपादन था।
पाणिनीय शिक्षा में वर्णित है कि स्वर तथा वर्ण से हीन मंत्र मिथ्या प्रयुक्त होने के कारण सही अर्थ का प्रतिपादन नहीं करता, अपितु वाग वज्र बनकर यजमान का ही नाश कर डालता है। वैदिक शिक्षा संबंधी प्राचीनतम साहित्य प्रतिशाख्य हैं। बाद में इसी आधार पर याज्ञवल्क्य शिक्षा, नारदीय शिक्षा, पाणिनीय शिक्षा आदि कई ग्रंथों की रचना की गई। तो शिक्षा जो वेदांगों में एक अंग शिक्षा है, उसमें उसमें से कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लेते हैं कि वेद रूपी पुरुष के पुरुष का नाक कौन सा वेदांग है, वो आपका शिक्षा है। और जो वेदांग रूपी जो शिक्षा है उससे संबंधित प्राचीनतम साहित्य कौन सा, वो है प्रतिशाख्य। ठीक है। अब अगला वेदांग आता है व्याकरण। तो वेदों में प्रयुक्त की गई संस्कृत व्याकरण का सरलीकरण इसमें मिलता है। शब्दों की मीमांसा करने वाले शास्त्र को व्याकरण कहा गया है। इसका संबंध भाषा संबंधी समस्त नियमों से है। इसे वेद रूपी पुरुष का मुख कहा गया है। तो व्याकरण को वेद रूपी पुरुष का मुख कहा गया है। शिक्षा को वेद रूपी पुरुष का नाक कहा गया है। प्राचीन शास्त्रों में व्याकरण की महत्ता का प्रतिपादन किया गया है। वैदिक साहित्य की रक्षा, नए पदों की कल्पना, साहित्य का सरलता पूर्वक अध्ययन, वैदिक शब्दों के विषय में उत्पन्न संदेहों के निवारण आदि की दृष्टि से व्याकरण का ज्ञान आवश्यक है। व्याकरण की सर्वश्रेष्ठ एवं सर्व प्रमुख रचना महर्षि पाणिनि की अष्टाध्यायी है। और महर्षि पाणिनि की जो अष्टाध्यायी है पांचवीं शताब्दी ईसा पूर्व में लिखी गई थी। इसमें आठ अध्याय तथा लगभग 400 सूत्र हैं। यह संस्कृत का अत्यंत ही वैज्ञानिक ग्रंथ है, जिसकी जोड़ का दूसरा ग्रंथ संसार की किसी भाषा में नहीं है। पाणिनि का समय ईसा पूर्व पांचवीं शताब्दी का है। इसके बाद ईसा पूर्व चौथी शताब्दी में कात्यायन ने संस्कृत में प्रयुक्त होने वाले नए शब्दों की व्याख्या करने के लिए वार्तिक लिखे। ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी में पतंजलि ने पाणिनीय सूत्रों पर महाभाष्य लिखा। इन तीनों व्याकरणों के नाम अत्यंत प्रसिद्ध हैं। इसके बाद सातवीं शताब्दी में जयादित्य और वामन द्वारा अष्टाध्यायी पर काशिका नामक टीका लिखी गई। तो यह आपका वेदांगों का कौन सा अंग हुआ? व्याकरण। अगला वेदांग है ज्योतिष। शुभ अशुभ तथा वैदिक यज्ञों में कर्मकांडों के शुभ अशुभ फलों के प्रभाव को जानने के लिए ग्रह नक्षत्रों का अध्ययन किया जाता है। यज्ञों से अभीष्ट फल प्राप्त करने के लिए यह आवश्यक था कि उनका अनुष्ठान शुभ समय तथा मुहूर्त में किया जाए। ग्रहों तथा नक्षत्रों की स्थिति का अध्ययन करके यह समय पता किया जाता था। इस अध्ययन ने ज्योतिष नामक वेदांग को जन्म दिया। ठीक है।
ज्योतिष की सर्वप्राचीन रचना मगध मुनि कृत वेदांग ज्योतिष है। तो वेदांग ज्योतिष की रचना किसने करी? मगध मुनि ने। ठीक है, इसमें कुल चौवालीस श्लोक हैं। इसमें कहा गया है कि जो ज्योतिष को जानता है वही यज्ञों का यथार्थ ज्ञाता है। वेदांग ज्योतिष के दो ग्रंथ हैं जो ऋग्वेद तथा यजुर्वेद से संबंधित हैं। इन्हें क्रमशः आचार्य ज्योतिष तथा याजुष ज्योतिष कहा जाता है। तो ऋग्वेद से संबंधित वह है आचार्य ज्योतिष और यजुर्वेद से संबंधित वह है याजुष ज्योतिष। कालांतर में इन सभी पर भी कई भाष्य लिखे गए हैं। वेदांग ज्योतिष है वह भारतीय ज्योतिष शास्त्र का मूलाधार है। तो भारतीय ज्योतिष शास्त्र का मूलाधार कौन सा ग्रंथ है? वेदांग ज्योतिष। वेदांग ज्योतिष की रचना किसने करी? मगध मुनि ने। अगला वेदांग आता है कल्प। तो वैदिक यज्ञों की व्यवस्था तथा गृहस्थाश्रम के लिए उपयोगी कर्मों के प्रतिपादन करने के निमित्त कल्प नामक वेदांग का प्रणयन हुआ। छोटे छोटे वाक्यों में सूत्र बनाकर सभी महत्वपूर्ण विधि विधानों को प्रस्तुत किया गया। सूत्र ग्रंथों को ही कल्प कहा जाता है। ठीक है, इनकी रचना वैदिक साहित्य के अत्यंत विस्तृत हो जाने के कारण यज्ञीय नियमों को व्यावहारिक उपयोग के लिए संक्षिप्त बनाने के उद्देश्य से की गई थी। वैदिक साहित्य में प्रयुक्त विभिन्न प्रकार के कर्मकांडों को कल्प सूत्र में लिखा गया है। और जो कल्प है इसके चार भाग हैं। कल्प शास्त्र के चार भाग कौन कौन से हैं? धर्म सूत्र, गाह्य सूत्र, श्रौत सूत्र और शुल्व सूत्र। कल्प सूत्र को, कल्प को ही सूत्र साहित्य भी कहा गया है, ठीक है ना। अब इसके जो चार भाग हैं उनके बारे में हम अलग अलग पढ़ेंगे। धर्म सूत्र वैदिक समाज के सामाजिक नियम कानून सूत्र रूप में मिलते हैं। इसमें एक एक पंक्ति में श्लोक मिलते हैं। इसी धर्म सूत्र पर आगे स्मृति ग्रंथ लिखे गए। अगला कल्प का अगला भाग आता है गाह्य सूत्र। व्यक्ति और परिवार से संबंधित व्यक्तियों और कर्मकांडों का उल्लेख इसमें मिलता है। श्रौत सूत्र, इस सूत्र में संपूर्ण मानव जाति के कल्याण के लिए विविध प्रकार के कर्मकांड दिए हुए हैं। शुल्व सूत्र, शुल्व का शाब्दिक अर्थ होता है रस्सी। इसमें वैदिक यज्ञों के निर्माण की विधि, जो हवन कुंड बनाने की विधि जो है वो बताई गई है। यज्ञ वेदियों का प्रकार कैसा होगा वो सब इसमें बताया गया है। इसे भारतीय ज्यामिति का प्राचीनतम ग्रंथ कहा गया है। तो भारतीय ज्यामिति का प्राचीनतम ग्रंथ किसे कहा गया है? शुल्व सूत्र, जो कल्प का एक भाग है।
अगला वेदांग आता है छंद। तो वैदिक साहित्य के मंत्रों के लिए प्रयुक्त किए गए विभिन्न छंदों का उल्लेख छंद नामक वेदांग में हुआ है। वैदिक मंत्र अधिकांशतः छंदों में बद्ध हैं, अतः उनके ठीक ढंग से उच्चारण तथा पाठ के लिए छंदों का ज्ञान आवश्यक है। पाणिनीय शिक्षा में छंदों को वेदों का पैर कहा गया है, ठीक है ना। तो वेदों का जो वेद रूपी जो पुरुष है उसका पैर किसे कहा गया है? छंद को। और मुख किसे कहा गया है? व्याकरण को। नाक किसे कहा गया है? शिक्षा को। और पैर किसे कहा गया है? छंदों को, ठीक है ना। छंद के आधार बिना वेद चलने में असमर्थ हैं। तो छंद के बिना जो वेद हैं वो असमर्थ हैं। प्रधान छंदों के नाम संहिताओं और ब्राह्मणों में मिलते हैं। छंद शास्त्र पर स्वतंत्र ग्रंथ पिंगलमुनि का छंद सूत्र है। इसमें वैदिक तथा लौकिक दोनों ही छंदों का विवेचन किया गया है। तो पिंगलमुनि ने छंद सूत्र की रचना करी है और यह छंद वेदांग से संबंधित है। अगला वेदांग आता है निरुक्त। वेद के कठिन शब्दों का संकलन निघंटु नामक ग्रंथ में हुआ है, ठीक है ना। तो वेद में जो कठिन शब्द हैं उनका संकलन निघंटु नामक ग्रंथ में हुआ है। इन्हीं की व्याख्या करने के लिए यास्क ने निरुक्त की रचना की थी। तो निघंटु नामक ग्रंथ है वह निरुक्त से संबंधित है और निरुक्त में जो कठिन कठिन शब्द हैं वो सारे डाले गए हैं और इन कठिन शब्दों की व्याख्या करने के लिए निरुक्त जो यास्क है उसने निरुक्त की रचना की थी। इसमें कुल मिलाकर चौदह अध्याय हैं। वैदिक शब्दों की व्याख्या के साथ ही साथ निरुक्त में व्याकरण, भाषा विज्ञान, साहित्य, इतिहास आदि से संबंधित कुछ विवरण भी प्राप्त होते हैं। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने छह वेदांगों के बारे में डिटेल से जानकारी प्राप्त की। और भी नई नई जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।